अब्सक्राइब नमस्कार और आज हमारे साथ हैं संडीला से विधायक श्री राज कुमारा गर्वाल जी बात करेंगे कि गाउं में किन-किन समस्याओं से लोग जूज रहे हैं उनकी समस्याओं का निरा करन कैसे हो सकता है अगर ये इस बात को विधान सबातक लेके जाएंग विधायक जी आपका स्वागत है हमारे इस कारिग्रम में और इस समय जो मौझूदा इस्थि गाउं की है उसको लेकर आप क्या सूचते हैं देखिए इस टाइम गाउं में मुक्त की दो-तिन दिखतें जादा हैं एक तो सवचालों की जो हमारे प्रधामंत्री आराओ मुक् और एक दिक्कत कभी कभी आ जाती है रासन की उसकी भी दिक्कत हम लोग दूर कर रहे हैं सडके भी दे रहे हैं जित्ता अच्छा कारिकरम हमारी भारती जंदा पार्टी कर रही है साइधी कोई सोच गाउं की तरफ सोच गेवल भारती जंदा पार्टी की है इस टाइम देगे सौस्त को लेकर भी सरकार काफी गंभीरता देखाती है और इस बात को कहा भी गया है कि गाउं का स्वास्त हमारे लिए बड़ा जरूरी है और इसके हम जल्दी से जल्दी ही कु आपके समय पर लेकिन गाओं में बहुत सी जगे हमने देखा कि हॉस्पिटल सरकारी है काफी टाइम्स है लेकिन आज तक डॉक्टर नहीं पहुचा क्या डॉक्टर जाना नहीं चाहते इसकी क्या बज़े देखिए डॉक्टर जा तो रहें लेकिन वो साब को डेली भाग आते इसमें मैंने एक हाउस में भी उठाया है और अब भी उठा रहा हूं दवाईयां कम मिल रही है गाओं में यह दिक्कत वास्तिकता सही है हम पूरा प्यास कर रहे हैं कि गाओं में जो अस्पाल खुले हैं सरकारी उनमें दवाईयां डॉक्टर हैं हमारें डॉक्टर हैं कु परसेंट के आसपास गाओं के युवाओं ने फर्म भरे थे और वो सलेक्ट भी हो गए ते लेकिन नचानक उन पर रोक लगी रोक लगने के बाएद मामला कोर्ड पहुचा और जिसमें वो लोग जीत गए अब डबल बेंच में सरकार की तरफ से मांग रखी गई है दिखिए सब्सक्राइब मेंबर बगएरा यह सबी लोग होते हैं तो उनकी भी एक बॉड़ी होती है लेकिन उसको वह अधिकार नहीं मिले जो 73 संभिधान संशोधन में ग्राम पंचायत को मिलने चाहिए थे इससे थोड़ा सा हम नहीं हुए बीडिस ये प्रधानों की बात को ठाने और कचेरी और सब जहां अधिकारी भी सब्मान देते हैं और अब तो गाउं में सरकार भी इतना पैसा ज़्यादा बिजवारी कभी देखते थे जाने के लिए तैसीलों में जिलों पर रास्ते थे नहीं थे अब तो गाउं में रास्ते हैं मेरे छेतर में विदान सावा में 151 सड़के मरमत की पहुंच रही हैं नहीं कई सड़के बन रही है तो इसलिए विकास तो काफी अच्छा गाउं में ये सरकार भारती जंदा पार्टी की गाउं के तरफ जा रही है अच्छा एक चीज और है जो गाउं की बात है वो ब्लॉक से शुरू होती है ब्लॉक जो होता है जो पंचायत का केंद्र माना जाता है प्रतिये ग्राम पंचायत पर एक सचिफ की व्यवस्था होनी चाहिए जो कानूनन बताया भी जाता है लेकिन आज के समय में अगर देखे जाते हैं उनके मुकाबले सचिफ की संक्या बहुत कम है एक एक सचिफ दस-दस बारे बारे गाउं को समाल रहा है तो इसकी नियुक्ति के संब्स में देखे यह आपकी बात में थोड़ा दम है कि वास्तिक्ता तदद बारा बारा गाउं है एक-ग्राम पंचायत गर्यों प नहीं पोग में खुचार आई मैं यह थिए डीयाÜ ने रही दो रास्ते प्राइम बना रहे और से प्रधान भी यह दिए जा रहा है Okay नमान के लिए पेमेंट कर दिया जाएगा और पेमेंट खाते पर रोक भी लगा दी जाती है जो लाभारती सोफचारे लही मनाता है उससे रिकबरी भी करेंगे सीधे तोर पे अगर वो नहीं बनाता है तो अब जो है सिस्टम बनेगा वो लाभारती के खिलाफ कार्रवाई के होगा अचा हमारे माध्यम से आप ग्राम पंचायतों को उनके जो प्रतिनी दिये उन्हें या ग्रामीड जनता को को संदेज देना चाहिए खांग जागरूग रहना बहुत जुरूवी है जनता जो जागरूग ग्रामीड कियोगी जो बोलेगा वही पाएगा जो जानता बोला ही नहीं जानता तो उसको मिलना बड़ा मुस्किल है और मैं तो कहता हूं किसी भी अस्तर पर शिकायत उनको करना पड़ जाए गाउं में काम न जिन देता हूं सीधे जनता से मिलता हूं गरीब से गरीब सीधे मिलता है तो आपके कहने का मतलब है अगर उनकी आवाज को उनके जिले तैसील पर नहीं सुना जाता है तो वो आकर सीधे लखनौ की तरफ रुख भी कर सकते हैं लिख सकते हैं जिन डियम को दे हमारे जन प् अब तक जूजते चले आ रहे हैं देखिए हमाई सरकार की युजनाएं बहुत अच्छी है हम पीने का पानी गाउं गाउं पहुचा रहे हैं और टंकी भी अब आज भी मुझे जानकरी हुई कई पानी टंकियां भी गाउं में अच्छी अबादी वाले गाउं में जा रही है और सोचाले भी दे रहे हैं आवास भी दे रहे हैं तो गाउं में अच्छे अब तो ये काम होगी भी कर रहे हैं कि जैसे सबसेड़ी उजला में हम डारेक्ट सीधे लावरती को दे रहे हैं वैसे ही केरोसिन पे भी हम करने जा रहे हैं केरोसिन किसान ले और उसको सबसेड़ी सीधे उनके खातिम जाए अच्छे जिसे किसानों के लिए सिचाई के लिए डीजल पे भी सरकार कुछ करेंगी देखे डीजल पे वैसे भी गवर्मेंट ने जुकाव जो है जनता किप्रत है गाउं गाउं में पटलपम खुलवा दिये हैं कई जहां ब्लाकों पे कुल गए हैं मेरा मतलब किसानों को कुछ इस से राहत मिले देखे इस पे इस सरकार की उजना केंदर की है और हमारे आप प्रदेश में ऐसा कोई अभी योजना नहीं है कि डीजल पे कोई चूट दीजेए ज़ाए आप अंतर भी सरकार की प्रतिनी हुएं में पहले नहर हुआ करती थी आ अज भी हैं बहुत सारी जगे पर आज भी नहर है्लेकिन उनमें नहर है वाग भी मेना मैं जहां मैं बहुता हूं संडीले वे टेल तक पानी आ गया है अभी अभी 15 दिन अब आप पता लगाईएगा आपके गाउं में पहुच गया हुआ मानि मंत्री जी ने जो प्रयास किये वो सरानी उनको मैं बदाई भी देता हूँ कर मैं मुख्यमंत्री जी को भी देखा है हूं कि सिचाई में सबसे टेल तक पानी पहुचा है मेरे चेत्र में सब जहां पोँच गया अच्छा टीचर और जो चकित्सक हैं इनकी व्यवस्था अब तक हो सकती है सरकारी देखिए टीचर काफी पहुंच गए हम लोग सिच्छों सिच्छों की भर्ती करें जा रहे हैं और काफी खार गेड़ किलोमेटर पर एक स्कूल प्रैमरी होगा गाउं के बच्छे वहाँ स्कूल पर पढ़ने भी जाएंगे अब ही कभी नहीं हुआ था हमने माडन स्कूल की तरह उनको ड्रेसे कपड़े सब उपलाब्द कराएं जूते हैं उनको एक अच्छे सम्मानित जहां पर उ गाउं के तो ये थे राजकुमार अगरवाल जी विधायक भाजपा जिनोंने अपनी सभी बातें हमारे सामने रखी और हमारे सवालों के जवाब भी बड़े वेवाकी से दिये और उम्मीद करेंगे कि जो गाउं की समस्या है उसे लेकर ये विधान सभा में आगे भी आव हुआ हुआ है